Gharelu upay में आपका स्वागत है। और आज हम आपको बताने वाले हैं सर्दी में कैसे आप मोटापे को कम कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आगे देखते रहें। सर्दी के दिनों में खाने पीने के बहुत से स्वादिष्ट विकल्प उपलब्ध होते हैं। इस मौसम में पाचन तंत्र भी अपेक्षाकृत अधिक सक्रिय होता है, इसलिए आप जितना भी पौष्टिक चीज़ें खाते हैं वो आसानी से पचती है और आप पाते हैं बेहतर सेहत। इस मौसम में बहुत वजन जल्दी करना है, बहुत जल्दी वजन बढ़ता है क्योंकि आप शारीरिक रूप से कम सक्रिय होते हैं। लेकिन अगर आप कुछ खास चीज़ों का ध्यान रखें तो आप अपने वजन को कम करने में बहुत ही आसानी पा सकते हैं। तो ऐसे ही कुछ खास टिप्स मैं आपको बताने वाला हूँ जिसको जिसको आप अपनाकर अपने जीवन में अपनाकर अपने वजन को कम कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ऐसा पहला टिप्स मैं बताने वाला हूँ खान पान के बारे में। इस मौसम में आप सेहत बनाने के साथ साथ वजन कम करने का विशेष ध्यान दीजिए और डाइट भी इसके अनुसार ही लीजिए। खाने से फल, हरी सब्जी, फाइबर की मात्रा अधिक लीजिए। इस मौसम में मीठा और फैटी फूड ज़रूर आकर्षित करता है, लेकिन इसे नज़रअंदाज करें, फिर देखिए कैसे कम होता है आपका मोटापा। दूसरा जो टिप्स है वो है गर्म पेय पदार्थ के ऊपर। इस मौसम में गर्मा गर्म चाय, कॉफ़ी स्वाद के साथ गर्माहट भी देती है, लेकिन इसका सेवन आपको कम करना होगा। इसमें मौजूदा दूध, शक्कर आपका वजन कम होने में ज़रा मुश्किल पैदा कर सकते हैं। इसकी, इसी के बज, इसके बजाय आपको ग्रीन टी, ब्लैक टी या फिर गर्म पानी में नींबू और शहद को मिलाकर या फिर दालचीनी का सेवन करके आप अपने वजन को कम कर सकते हैं। दालचीनी का सेवन भी आपको हल्के गुनगुने पानी में ही एक दो तीन चुटकी दालचीनी मिलाकर और इसके पीने से आपके वजन कम होने में फ़ायदा मिलता है और आपका पाचन तंत्र भी बहुत अच्छा होता है। तीसरा, व्यायाम। इन दिनों में रजाई में घुसकर आराम करना ही अच्छा लगता है, लेकिन इस आराम के बजाय अगर आप सुबह जल्दी उठकर व्यायाम करेंगे तो आपका मोटापा कम होने में बेहद फ़ायदा होगा। साथ ही शरीर में गर्माहट भी बनी रहती है। चौथा जो आपको टिप्स बताने वाला हूँ, शराब को ना कह दें। जो शराब पीते हैं ये उनके लिए टिप्स है। अगर आप शराब पीते हैं तो उनको आप शराब से आपको परहेज करना होगा अगर आप अपना मोटापा घटाने घटाना चाहते हैं तो। अगर आप गर्माहट पाने के लिए शराब का सेवन कर रहे हैं तो यह आपका वजन तेज़ी से बढ़ा सकती है। इस मौसम में शराब का सेवन कम कर आप अपना वजन कंट्रोल कर सकते हैं।
पांचवा जो टिप्स है वह है सक्रिय रहने के लिए। एक ही स्थान पर बैठे रहने के बजाय सक्रिय रहने का प्रयास करें ताकि आपका शरीर क्रियाशील रहे और वसा का जमाव न हो पाए। मोटापा वसा के जमाव से ही होता है अक्सर। मोटापा और वसा कम करने में आप जितनी मेहनत करते हैं उसे बनाए रखने के लिए आप सक्रिय होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव इस वीडियो से रिलेटेड चल रहा हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल gharelu upay सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर ले ताकि आगे भी आपको ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी वाले वीडियो प्राप्त होते रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।